2011 में आई रन्बीर कपूर की फिल्म रॉक स्टार काफी हीट फिल्म रही इस फिल्म में रन्बीर कपूर के साथ नर्गीज फाकरी लीड रोल में थी रॉक स्टार फिल्म को इम्तियाज अली ने डाइरेक्ट किया था ये फिल्म दर्शकों की पसंद रही फिल्म में रन्बीर कपुर ने अपनी पर्फॉमंस से लोगों का दिल जीता था ऐसे में अब फिल्म के डाइरेक्टर इम्तियाज अली इसका सीक्वल बनाने जा रहे है Recently इम्तियाज अली ने अपनी latest release अमर सिंग चमकिला को लेकर चर्चे में बात की और अप इम्तियाज अली ने एक इंटर्व्यू में फिल्म रॉक स्टार के सीक्वल को लेकर positive response दिया है इस तरह रॉक स्टार 2 फिल्म पर इम्तियाज अली सोच रहे है अब देखना होगा कि अगर फिल्म का सीक्वल बनता है तो क्या रनबीर कपूर फिर से इस फिल्म में नजर आएंगे फिलहाल रनबीर कपूर अपने दूसरे प्रोजेक्स में बीजी है उनके पास रामायन, वार अंड लव जैसी फिल्म में पाइपलाइन में है वैसे आप कितने एक्साइटेड हो रॉक स्टार के सीक्वल रॉक स्टार टू के लिए आपकी रह में जरू लिखेगा हमारे कमेंट सेक्शन में अल्सो प्लीज दो सब्सक्राइब आँ चैनल नेशननाव मुंबई से विदिता प्रताप नेशननाव